हेलो नमस्कार साथियों, मैं हरबीर सिंह स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने स्टडी चैनल स्टडी 24 Official में। अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी दबा दीजिए, क्योंकि ये चैनल आपके लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट रहने वाला है। और अगर आप टीचिंग लाइन से हैं तो ये चैनल आपके लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है। तो आज की मॉर्निंग न्यूज़ में मैं आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट खबरें लेकर आया हूं। जैसा कि आप जानते हैं कि 10,500 से ज़्यादा न्यू टीचिंग पोस्ट आने वाली हैं, तो उनमें किस प्रकार के बदलाव आपको देखे देखने को मिल सकते हैं, तो उन पर अभी डिस्कशन करेंगे। इससे पहले कल मैंने एक क्वेश्चन दिया था कि ओपन यूनिवर्सिटी की स्थापना सबसे पहले किस देश में हुई थी, तो इसका करेक्ट आंसर है इंग्लैंड। टॉप फाइव कमेंट्स देख लेते हैं। हिमांशु कटारिया जी का पहला कमेंट था, इनका करेक्ट आंसर है। ओम साई, इनका भी करेक्ट आंसर है। अनिल कुमार, इनका भी करेक्ट आंसर है। मनोज कुमार शर्मा, इनका भी करेक्ट आंसर है। और जितेंद्र कुमार, इनका भी करेक्ट आंसर है। तो आज का जो क्वेश्चन है वो है माउंट एवरेस्ट को नेपाल के अंदर क्या बोला जाता है? जो माउंट एवरेस्ट है इसको नेपाल के अंदर क्या बोला जाता है? तो साथियों अभी हम बात करते हैं कि किस प्रकार के बदलाव आपको देखने को मिल सकते हैं जो New vacancies आएंगी। जैसा कि आप जानते हैं कि Dsssb की जो पारदर्शिता है उस पर बार-बार सवाल उठ रहे हैं, तो कैंडिडेट्स की क्या डिमांड है और अगर सभी मिलकर चलते हैं तो ये बदलाव आपको देखने को मिल सकते हैं। हालांकि जो भी सोशल जस्टिस हैं उनके पास भी ये क्वेश्चन जा चुके हैं, तो बदलाव ये देखने को मिल सकते हैं। एक तो ओएमआर सीट, क्योंकि कैंडिडेट्स की डिमांड है कि ओएमआर सीट उनको आ, मतलब दी जाए, प्रोवाइड की जाए, जिससे उनको पता चल पाए कि उनके मार्क्स कितने हैं। जैसा कि आपने देखा, एक डर होता है कि यार कितने मार्क्स थे और अब कितने हो गए, तो ये चीज़ें कहीं ना कहीं गलत भी हैं। इसके बाद सेकंड ये है कि रो मार्क्स भी बताए जाएं, जो मतलब रो मार्क्स हैं नॉर्मलाइजेशन से पहले, तो वो मार्क्स भी पता लगने चाहिए। इसके बाद एग्जाम शिफ्ट में होना चाहिए, मतलब ये कैंडिडेट्स की डिमांड है कि एग्जाम शिफ्ट में हो, एक ही शिफ्ट में हो, ये ना कि बार बार की जैसे मतलब ये अब की बार बहुत सारी शिफ्ट में हुआ एग्जाम, इस प्रकार ना हो, एक ही शिफ्ट में एग्जाम हो। इसके बाद जो और बदलाव हैं, जो क्वेश्चन है वो मतलब ऐसे रिपीटेड क्वेश्चन भी ना हो। और अगर ऑनलाइन एग्जाम होता है आप समझें, अगर ऑनलाइन भी एग्ज़ाम होता है तो एग्ज़ाम ऐसे नहीं, एग्ज़ाम हो गया तो उसके बाद हमें कुछ प्रूफ मिलना चाहिए कि हमने क्या आंसर लगाए, क्योंकि ये सोचने वाली बात है, बहुत ही गलत बात है कि आप लोग एग्ज़ाम करके आए और आपको ये नहीं पता कि कौन सा क्वेश्चन आपने किया है। कुछ क्वेश्चन पता होते हैं, लेकिन काफ़ी ऐसे क्वेश्चन होते हैं जो पता नहीं होते कि कौन से क्वेश्चन हमने करे हैं। इसके बाद फिर आंसर की आती है कि आप चैलेंज करें। क्या चैलेंज करें, हमें क्या पता कि यार क्या किया है। तो ये चीज़ें भी गलत हैं, इसका भी कुछ प्रूफ होना चाहिए। और जैसे आपने देखा बच्चों ने, कैंडिडेट्स ने क्वेश्चन चैलेंज करें तो उनके चैलेंज एक्सेप्ट ही नहीं करे। हालांकि साफ तौर पे काफ़ी क्वेश्चन ऐसे थे जो गलत लग रहे थे। मैं आपको बताऊं, मेरे कुछ टीचर्स हैं, बहुत सीनियर टीचर्स हैं, काफ़ी उनकी एज हो रही है, तो उन्होंने भी खुद अपनी जो पुरानी बुक्स है उनमें से भी देख के काफ़ी क्वेश्चन थे हिंदी के जो गलत थे, लेकिन DSSSB ने एक भी क्वेश्चन को एक्सेप्ट नहीं किया। तो मैं ये नहीं कह रहा कि पर्सनली मेरा किसी से गलत वो है, हाँ मैं ये चाहता हूँ कि सभी के साथ बहुत अच्छा हो, गलत किसी के साथ ना हो, और इन मुद्दों पर ज़रूर बदलाव देखा जा सकता है। तो साथियों, उम्मीद यही है कि सारी चीज़ें आपके साथ सही हों और इन मुद्दों पर ज़रूर बदलाव होना चाहिए, क्योंकि अगर ये बदलाव नहीं होते हैं तो पारदर्शिता नहीं रह पाएगी। अगर होती भी है तो कैंडिडेट्स के मन में कहीं ना कहीं डाउट होता है। और ये बहुत बड़ी बात है कि काफ़ी कैंडिडेट्स ने डिमांड करी कि ओएमआर सीट हमें दें, लेकिन ओएमआर सीट नहीं दी उनको। आरटीआई लगाने के बाद भी उनको ओएमआर सीट प्रोवाइड नहीं की जा रही। तो साथियों, ये अपडेट है आपके लिए। इसके बाद बताना चाहता हूँ, जो साथी अनअकैडमी पर पढ़ाना चाहते हैं, बहुत अच्छा ऑफर चला हुआ है उनके लिए। आप बिल्कुल खुश हो जाएंगे अगर आप ज्वाइन करते हैं तो आपको बहुत अच्छा गिफ्ट और इसके साथ ही आपको बेनिफिट दिया जाएगा। तो जो भी इंटरेस्टेड साथी हैं एक बार कांटेक्ट करें। Good bye, take care, thank you, जय हिंद, वंदे मातरम।